आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला टॉपिक था पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे। अब इसमें मुझे कई सारे की कॉन्सेप्ट बताने थे, उसको समझे बिना वो नहीं समझ में आता lecture periodic labour force survey का। साथ ही साथ ministry of statistics and programme implementation बताना था और उससे रिलेटेड एक और स्कीम बतानी थी ताकि आपका P T three sixty five economy में इस पर जितना डिस्कशन है सारा कवर हो जाए। तो वो मैंने एक अलग से 28 मिनट का लेक्चर डेडिकेट कर दिया था। इसके पिछला लेक्चर वही आप वीडियो में पहले उसको देख लीजिएगा। तो हम सेकंड टॉपिक पे चलेंगे, हम सेकंड टॉपिक पे चलेंगे माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, है ना। टीबी हमेशा न्यूज़ में रहता है, the Hindu हो, इंडियन एक्सप्रेस हो, सब कुछ टीबी पे बहुत फोकस करते हैं। तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस टीबी ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि हैदराबाद का एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है, उन्होंने बोला है कि उनको नए तरीके से समझ में आ गया है कि टीबी जो है इंसान के शरीर पे कैसे काम करती है, मॉलिकुलर मैकेनिज्म क्या है, कैसे एक्शन लेती है। आगे कुछ समझे इसके पहले ये समझिए कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जो बैक्टीरिया का नाम है, टीबी कॉज करता है ट्यूबरकुलोसिस। इसने अपनी जो आपकी जो बॉडी की मैकेनिज्म है डिफेंस की, जो आपकी इम्यूनिटी है, उसको इवेड करने के लिए इस माइकोबैक्टीरियम ने तरह तरह के जो है इवेजिव टेक्निक डेवलप कर लिए हैं ताकि होस्ट का जो डिफेंस मैकेनिज्म है काम ही नहीं कर पाए इस पर। तो क्या किया गया कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के एक वैरायटी की जो है कंप्लीट जीनोमिक Mapping की गई। जीनोम क्या होता है पिछले लेक्चर में बता दिया गया, कृपया देख लीजिएगा। Complete set of genomes in an organism is known as genome. उसके सारे स्ट्रक्चर को समझ लेना, सीक्वेंस को समझ लेना, डीएनए को क्या कहलाता है, जीनोम सीक्वेंसिंग। तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के एक पार्टिकुलर वेराइटी की H three seven R B वगैरह की जो है जीनोम की Mapping की गई। जब Mapping की गई पता चला कि वहाँ पे दो जो है अनोखे नोवेल जीन्स मिले। नेचर के आर्टिकल से पढ़ के बता रहा हूँ भाई, नॉर्मल चीज़ें नहीं है ये सब, ठीक है, नहीं मिलेगा। दो नोवेल जीन मिले, ओके, एक मिला पीई जीन और एक मिला पीपीई जीन। पता चला, अंदाज़ा लगाया कि ये पीई जीन जो है ना और पीपीई जीन जो है, इनसे इस माइक्रोबैक्टीरियम में बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक जो है पैथोजेनिसिटी आ जाती है, पार आ जाती है। एनीवे, तो ये पीई वाला जीन और पीपीई वाला पीपीई वाला जीन, उससे क्या हो जाता है? देखिए, उसी से मिलता जुलता एक जीन है जिसको इन्होंने स्टडी किया है हमारे हैदराबाद के centre for DNA fingerprinting and diagnostics में। उन्होंने ये देखा है कि उनको माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ये बैक्टीरिया का नाम है, ओके, तो उस ट्यूबरकुलोसिस का जो बैक्टीरिया होता है, तो उसमें उनको देखा, देखने पे ये पता चला कि जो पी पी ई टू जीन को उन्होंने स्टडी किया तो उनको ये लग रहा है कि P P E two gene जो है इस माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस में विटामिन बी ट्वेल्व के सिंथेसिस को रेगुलेट करता है। जानने से क्या फ़ायदा है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के प्रोलिफरेशन के लिए, उसकी पॉपुलेशन को बढ़ने के लिए उसको कहीं ना कहीं से विटामिन बी ट्वेल्व चाहिए। अगर वो उसको सिंथेसिस कर रहा है और अगर हमें पता चल गया कि किस जीन के कारण सिंथेसिस हो रहा है और उस जीन पे हम किसी तरह वर्क कर लें या उस जीन से बनने वाले प्रोटीन से जिससे ये पूरी मैकेनिज्म चल रही है उसको रेगुलेट कर लें, तो किसी तरह बाद में विटामिन बी ट्वेल्व की उसमें कमी कर सकते हैं, है ना। कमी कर सकते हैं तो उसका प्रोलिफरेशन कम होगा तो दवाइयाँ अच्छी बनेगी। इसलिए ये रिसर्च इंपॉर्टेंट हो जाता है, ओके।
तो इस रिसर्च से हमें क्या पता चला, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के अंदर बी ट्वेल्व के सिंथेसिस के लिए जीन होती है, ऐसा कहना है उनका। और याद रखिएगा कि विटामिन बी ट्वेल्व जो है बैक्टीरियल मेटाबॉलिज्म और जीन रेगुलेशन में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। उसके प्रोलिफरेशन होनी है तो उसको विटामिन बी ट्वेल्व चाहिए, और अब हमें पता चल रहा है कि कौन से जीन से विटामिन बी ट्वेल्व बना रहा है। अगर विटामिन बी ट्वेल्व की ऐसे बात करें, देखिए कैसे लोग सुबह सुबह कॉल कर देते हैं सात बज के तीस मिनट में, खैर कोई बात नहीं। कहाँ था मैं? हम्म, हाँ, अगर ह्यूमन बॉडी की बात करें तो उसमें विटामिन बी ट्वेल्व का क्या कंडीशन है, ह्यूमन की बॉडी खुद से विटामिन बी ट्वेल्व का सिंथेसिस नहीं कर सकती। तो फिर कैसे होता है? हमारा जो गट होता है, जो हमारा पेट होता है, उसमें आपको पता है ना कि पेट के अंदर माइक्रोब्स होते हैं हमारे, हमारा जो फ्लोरा कहलाता है, पे, पेट का एक माइक्रोफ्लोरा ही होता है, माइक्रोब्स का बना हुआ, इसमें ढेर सारे माइक्रोब्स होते हैं, ई कोलाई वगैरह जैसे खास करके फेमस है, है ना। तो वो विटामिन बी ट्वेल्व का सिंथेसिस करते हैं। हमने कुछ न्यूट्रिएंट लिए, उससे विटामिन बी ट्वेल्व का सिंथेसिस भी बैक्टीरिया से ही होता है, ई कोलाई वगैरह से। तो हमारा जो माइक्रोबायोटा है पेट के अंदर, जो गट के अंदर लाइनिंग है, उससे होता है। अदरवाइज आप एक्सटर्नल फूड सप्लीमेंट भी ले सकते हो डेली रिक्वायरमेंट के लिए, folic acid, vitamin B twelve की गोलियां खा लीजिए आप। फोलिक एसिड नहीं है तो साइनोकोबालामिन है ना, तो विटामिन बी ट्वेल्व की गोलियां खा लीजिए, आपकी मर्जी है तो। अगर बात करें माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के बैक्टीरिया की, तो वही उसका डिजीज़ कॉजिंग है। कैसे स्प्रेड होता है? एयर से स्प्रेड हो सकता है। टीबी में अगर किसी का इन्फेक्शन स्टेट वो है कि वो खांस रहा है तो फिर खतरा है आसपास में रहने में। टीबी किसी भी बॉडी के ऑर्गन को कर सकता है अफेक्ट। यूजुअली तो ये ऐसे लंग को करता है, लेकिन कई लोगों का टीबी आप सुनेंगे ब्रेन में टीबी, स्पाइन में टीबी, किडनी में टीबी, लीवर में टीबी, किसी भी ऑर्गन को अटैक कर सकता है। टीबी के भी दो तरीके होते हैं। एक होता है लेटेंट। लेटेंट मतलब कि आपको दिखेगा नहीं और बॉडी में इन्फेक्शन रहेगा हमेशा के लिए, आप बीमार भी नहीं पड़ोगे, सिक भी नहीं करोगे, सिक भी नहीं होगे, लेकिन आपकी बॉडी में रहेगा। दूसरा एक होता है कि अगर डिजीज़ कॉज करने लगे ऐसा टीबी, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है, बॉडी में है, फिर भी डिजीज़ कॉज नहीं कर रहा है, तो वो हो गया लेटेंट टीबी का इन्फेक्शन। इन्फेक्शन मतलब सीधा बॉडी में आना होता है, वो डिजीज़ नहीं होता, ओके। और दूसरा होता है टीबी का डिजीज, जब वो एक्टिव हो जाता है तो क्या करता है, इम्यून सिस्टम उसको स्टॉप नहीं कर पाता और वो जो है अपना विटामिन बी ट्वेल्व वगैरह बना के जो है ग्रो करता रहता है, है ना। मल्टीप्लाई करने के बाद सारे ऑर्गन को फिर वो डैमेज करेगा। तो ये सारे जो आपने पी प्रोटीन, पी पी प्रोटीन देखे, पी पी टू प्रोटीन देखे, ये यही करते हैं कि आपकी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है ना उसको वीकन कर देते हैं और उसको स्केप कर देते हैं और अपनी जो है मैकेनिज्म वहाँ पे चलाने लगते हैं। इम्यून सिस्टम में एक होता है चीज़ रिएक्टिव नाइट्रोजन स्पेसीज और रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेसीज बैक्टीरिया को ग्रोथ को रोकने के लिए, लेकिन पी पी टू प्रोटीन जो है उनके फंक्शन को ब्लॉक करके टीबी के बैक्टीरियम को जीत दिला देता है। एक और बैक्टीरियल डिजीज़ का नाम ले लूँ, जैसे टाइफाइड होता है, तो ये भी एक बैक्टीरियल डिजीज़ है। इसके लिए कौन सा है स्पेसीज? साल्मोनेला टाइफी, ठीक है, ये भी याद रख लीजिएगा। एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का मैंने बहुत अच्छा खासा डिस्कशन कर दिया। एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस क्या होता है, ढेर सारी बैक्टीरिया की पॉपुलेशन रह रही थी तो उसमें मिक्स पॉपुलेशन थी। कई लोगों को लगता है कि दवाई देने से जो है बैक्टीरिया रेजिस्टेंस हो जाते हैं, ऐसा नहीं है, ये कॉन्सेप्ट नहीं है। कॉन्सेप्ट ये है कि ढेर सारी बैक्टीरिया मिक्स पॉपुलेशन थी। ओके, और एक कलर डाल दीजिए। ओके, आपने क्या किया कि आपको मारना था एक बैक्टीरिया को, मान लीजिए कि इसको ख़त्म करना था, और आपने दे दिया ऐसा वाइड स्पेक्ट्रम की दवाई कि सारे बैक्टीरिया मरने लगे, है ना। या फिर आप बार बार अलग अलग जो है, बार बार नॉर्मल सर्दी खांसी में जो एंटीबायोटिक ले रहा हूँ, एंटीबायोटिक का काम बैक्टीरिया के लिए होता है, हुआ है वायरल डिजीज और लिए जा रहे हैं एंटीबायोटिक। डॉक्टर तो आजकल दवाई की दुकान वाले डॉक्टर भी हर चीज़ में एंटीबायोटिक डाल देते हैं, भले सर्दी खांसी हो रही तो, तो फ्लू है, वायरस से हुआ है, एंटीबायोटिक देने की क्या ज़रूरत थी। एनीवे तरह तरह के एंटीबायोटिक देने लगे तो होगा क्या कि आपस में ये लोग बैलेंस करके पॉपुलेशन रख रहे थे। अब बॉडी में क्या हुआ कि सारे जो है माइक्रोब मर गए, लेकिन एक माइक्रोब कोई ऐसा घुसा हुआ था, उसको दूसरे कलर से दिखाना जरूरी है, एक माइक्रोब कोई ऐसा घुसा हुआ था जिस पे आपकी दवाइयाँ जो है ना ये काम नहीं कर रही थी, वो उसकी छोटी सी पॉपुलेशन थी। लेकिन होगा क्या कि आपने बाकी सारे को मार दिया जो कमज़ोर थे, तो ये जो है ना ग्रीन वाला वो पूरा उसकी पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, क्योंकि उस पर तो दवाइयाँ ऐसे नहीं काम कर रही, बाकी सारे तो मर गए, कॉम्पिटिशन खत्म, थियरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, बाकी सारे कमज़ोर थे, ये आ गया। अब ये वाला पूरा भर गया और इस पर आपकी दवाई काम कर नहीं रही। इसी चीज़ को बोलते हैं एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। इस पे एंटीबायोटिक काम नहीं करेंगे। फिर अब एक और लेवल की एंटीबायोटिक आती है कि भाई इस पर भी काम करे, उसमें से भी कुछ रेजिस्टेंस बच जाएगा। तो डिफरेंट लेवल ऑफ रेजिस्टेंट होती है। नेचर में देखिए कोई ना कोई बैक्टीरिया ऐसा तो रह गए जिस पे दवाई काम नहीं करेगी, बाकी सारे आपने मार दिए, जो बच गया वो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट हो गया, उसकी पॉपुलेशन बढ़ गई। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कई सारे ऐसे मेजर लिए कि हमारी कंट्री में एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस ना हो पाए ज़्यादा, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही, दवाइयाँ काम नहीं कर रही, खास करके टीबी में बहुत हो रहा है। तो union minister of state of health and family welfare जो है उन्होंने लोकसभा में क्या बोला कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के लिए हम लोग क्या क्या कर रहे हैं। देखिए कॉजेज़ क्या है, हाँ ये UPSC में क्वेश्चन आया था, मैंने पिछली बार भी आपको दिखाया था। तो अगर आप एंटी माइक्रोबियल का बहुत यूज़ करोगे उससे हो सकता है, नेचुरली भी जो है उनमें म्यूटेशन होता रहता है, है ना, तो उससे भी होता रहता है। कंटिन्यूड उस पर आप एंटी माइक्रोबियल डाल रहे हो और उसका जीन एक ऐसा है जो इम्यून है, तो वो वाला बन जाएगा। आप सेल्फ मेडिकेशन ले रहे हो, उटपटांग दवाइयाँ खा रहे हो, कई क्लिनिकल मिसयूज भी होता है हेल्थ के लिए, हेल्थ केयर के प्रोफेशनल द्वारा, बार बार वही दवाइयाँ देते जा रहे हैं, एंटी माइक्रोबियल, एंटीबायोटिक। इतना ही नहीं है, फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज वगैरह, हॉस्पिटल वगैरह से अनट्रीटेड एफ्लुएंट आया, अब उसमें एंटीबायोटिक भरा हुआ किसी के पानी में चला गया, पीने के पानी में, उससे भी हो सकता है। लेकिन UPSC ने क्वेश्चन में आपको ट्रिक कहाँ कर दिया था कि इंसान पे डिपेंड करता है कि उसकी इम्यूनिटी कैसी है, है ना, इंसान पे डिपेंड करता है कि उसको कितनी बीमारी, इंसान पे डिपेंड नहीं करता ही। बाहर से जो आप दे रहे हो एंटीबायोटिक उस पर, उसके कारण रेजिस्टेंस डेवलप होती है। इंसान का कोई जेनेटिक फैक्टर नहीं है, इंसान दोषी नहीं है, इंसान ही कर रहा है ये सब, लेकिन एंटीबायोटिक देने के कारण प्रॉब्लम आ रही है।
ये बस बैक्टीरिया में होता है क्या? नहीं, वायरस फंजाई किसी में भी हो सकता है, पैरासाइट में, एंटीवायरल्स में भी हो सकता है। वायरस के लिए सारे को मार रहे, एक स्पेसीज बढ़ गई। तो जब ये बहुत पावरफुल हो गया, उस पर कोई दवाई नहीं काम कर रही थी, इसको हम लोग सुपर बग भी बोल सकते हैं। और डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि ये जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस जो डेवलप हो रहा है ना, ग्लोबल हेल्थ के लिए टॉप टेन थ्रेट में से एक है। गवर्नमेंट ने क्या क्या किया? गवर्नमेंट ने एक national programme on A M R containment करा। कंटेनमेंट मतलब किसी चीज़ को रोकना। दो हज़ार बारह में इसको लॉन्च किया गया था। उसमें सर्वेलेंस की जाती है पूरे नेटवर्क की। स्टेट मेडिकल कॉलेजेस में इसके लिए लैब इस्टेब्लिश किए जाते हैं सर्वेलेंस के लिए। A M R surveillance and research network ये भी बना हुआ, इसको दो हज़ार तेरह में लॉन्च किया गया था। इससे पूरे कंट्री में ट्रेंड को समझा जाएगा कि ड्रग ड्रग रेजिस्टेंस जो हो रही है कंट्री में कैसे बढ़ रही है। फैक्चुअल चीज़ें, इसीलिए इसको जल्दी जल्दी करा रहा हूँ, कुछ खास नहीं है। National action plan on A M R भी है हमारी कंट्री में। One health approach, one health approach मतलब एनिमल और ह्यूमंस सबका मिला जुला एक साथ हेल्थ देखना, क्योंकि आप एनिमल पे भी कई बार एंटीबायोटिक यूज़ करते हो और वो आपके पास आ गए फूड के थ्रू, वाटर के थ्रू। वन हेल्थ अप्रोच में हम क्या करते हैं, सारे ऑर्गेनिज्म का ख्याल रखते हैं, एनिमल जो डोमेस्टिकेटेड वगैरह और अपना भी। तो national national action plan on A M R जो है उसमें वन हेल्थ अप्रोच है, तो इसलिए इसमें क्या करेंगे, वेरियस मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट को इन्वॉल्व करना पड़ेगा। A M R research and international collaboration, Indian Council of Medical Research जो है उसने ये इनिशिएटिव लिया कि नए ड्रग डेवलप करें रिसर्च से, इंटरनेशनल कोलाबोरेशन से मेडिसिन डेवलप करें, है ना, ताकि हमारे कंट्री में जो ए एम आर का रिसर्च आगे बढ़े कि कैसे हम एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस को रोक सकते हैं। इसके लिए उन्होंने देखी कि नॉर्वे के रिसर्च काउंसिल ऑफ नॉर्वे से हाथ बांधा, वहाँ से हाथ मिलाया, है ना, हम एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस से काम करने के लिए टू थाउजेंड सेवनटीन में। जर्मनी के Federal Ministry of Education and Research से भी किया, Joint Indo German collaboration for research on A M R चलाया। एंटीबायोटिक स्टीवर्डशिप प्रोग्राम क्या है? स्टीवर्डशिप मतलब जो शुरुआत में सिखाते हो, तो हॉस्पिटल वार्ड्स में इसको चलाया है पायलट बेसिस पे, और जो इंटेंसिव केयर यूनिट्स होते हैं उस पर चलाया पायलट प्रोजेक्ट में, वहाँ पे मिसयूज एंड ओवर यूज़ ना हो एंटीबायोटिक्स का। इसके लिए Drugs Controller General of India को आईसीएमआर ने बोला कि आप एक काम करिए, फोर्टी फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन को बंद कर दीजिए, क्योंकि ये इनअप्रोप्रिएट है। क्यों? क्योंकि इनमें फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन थे कि ये ये एंटीबायोटिक रहेंगे। क्यों ना हम एंटीबायोटिक को सेपरेट करते हैं, एक दवाई में आप इतनी ज़्यादा एंटीबायोटिक अलग अलग टाइप की क्यों डाल रहे हो कि सारे बैक्टीरिया मर जा रहे हैं, बस, बस रेजिस्टेंट वाला बच जा रहा है। तो ये फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन जो होते हैं ना, कॉम्बिनेशन होते हैं, उसमें मोर देन वन एंटीबायोटिक होते हैं। एक दवाई में जो है मल्टीपल ड्रग डाले जा रहे हैं, जरूरत नहीं फिर भी दिए जा रहे हैं। तो ऐसे जो फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन थे इनअप्रोप्रिएट थे, जहाँ पे कॉम्बिनेशन सही नहीं था, जरूरत नहीं थी एक दूसरे के साथ जाने की, ऐसे वाले को चालीस को बैन किया गया था। एक ही दवाई दो ना, पूरा ब्रॉड स्पेक्ट्रम सारी दवाइयाँ क्यों दे दो एक एक बीमारी के लिए। Integrated one health surveillance network for anti microbial resistance, इसके लिए चूंकि एनिमल वगैरह के सबकी बात आ रही तो Indian Council of Agricultural Research को भी लाया गया कोलाबोरेशन में, और ताकि जो है इंडियन वेटनरी जो लेबोरेटरीज हैं वहाँ पे भी देखा जाए कि क्या चल रहा है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का जानवरों के लिए।
इसके लिए वेट एसओपी लाया गया, standard operating procedure in वेटरेन, क्या बोलते हैं इसको, वेटेरिनरी, है ना, जानवरों के लिए जो होता है, चिकित्सा होती है। एनिमल ह्यूमन दोनों को जब साथ में देखेंगे ना तो उसको वन हेल्थ कहा जाता है, इंटीग्रेटेड हेल्थ जैसी एक बात है। अब ये न्यूज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है, राइट टू बी फॉरगेटन। देखिए एक आशुतोष कौशिक करके हैं, आशुतोष आशुतोष कौशिक ने बिग बॉस 2008 और जो एमटीवी का रोडीज होता है वो 5.0, ये दोनों उन्होंने जीता था। अब उनका कहना है, कोर्ट से दिल्ली कोर्ट में गए, दिल्ली हाई कोर्ट में, और उन्होंने कहा है कि इंटरनेट पे मेरे जो हैं, इंटरनेट सॉरी इंटरनेट पे मेरे जो हैं बहुत सारे फोटोग्राफ्स हैं, आर्टिकल्स हैं, उन चीज़ों को हटा देना चाहिए क्योंकि उनके पास राइट टू बी फॉरगॉटन है, है ना। अब इस पहले तो वो क्यों कह रहे हैं कि उनका एक्चुअली हुआ था क्या कि अल्कोहल के साथ गाड़ी चलाने का कुछ पिक्चर वगैरह आया था, है ना, उसके बाद उनको थोड़े टाइम के लिए जेल भी हुई थी, ड्राइविंग लाइसेंस दो साल के लिए गई थी। तो ये सारे पिक्चर जो है ट्रोल वगैरह यूज़ करते हैं, इंटरनेट पे डाल रखा है, उनको पसंद नहीं है, तो उनका कहना है कि मेरी सारी जो इमेजेस हटा देनी चाहिए। यही होता है right to be forgotten, forgotten, okay. पहले उन्होंने बोला क्या है कोर्ट के पास, हाई कोर्ट के पास उन्होंने बोला है कि आर्टिकल 21 के अंदर आपने डिक्लेयर किया था कुछ साल पहले पुट्टास्वामी केस में 2017 में कि हमें मिलती है राइट टू प्राइवेसी। तो उनका कहना है कि जब हमें राइट टू प्राइवेसी आर्टिकल 21 में आपने दे दिया पुट्टास्वामी केस में, अब मैं चाहता हूं कि मेरी इमेजेस, मेरी जो आर्टिकल्स हैं कुछ डाले हुए इंटरनेट पे वो नहीं हों, और फिर भी वो वहाँ पे हैं, तो मेरी राइट टू प्राइवेसी जा रही है ना। तो उनका कहना है कि जब आपने राइट टू प्राइवेसी दिया तो उसके साथ कहीं ना कहीं राइट टू बी फॉरगेटन भी जाता है, राइट टू बी फॉरगॉटन भी जाता है। उनका कहना है कि जब राइट टू प्राइवेसी मेंटेन करनी है तो हमें राइट टू बी फॉरगॉटन भी मेंटेन करना होगा। क्यों? क्योंकि जब वहाँ पे इंटरनेट पे जब आप मेरे आर्टिकल्स हटा ही नहीं रहे, सब कुछ रखे हुए हैं, तो मेरी राइट टू प्राइवेसी तो भंग हो गई। मैं नहीं चाहता कि वहाँ पे मेरी इमेजेस रहें, फिर भी हैं। तो इंडिया में राइट टू बी फॉरगॉटन है कि नहीं है, है ना। इस चीज़ को समझने के लिए हमें ये समझना पड़ेगा कि डेटा प्रोटेक्शन बिल, देखिए हमारी कंट्री में जो राइट टू बी फॉरगॉटन है ये पार्ट है राइट टू प्राइवेसी का, और ये कोर्ट के जजमेंट वगैरह से बात नहीं है। ये राइट टू प्राइवेसी है, राइट टू बी फॉरगॉटन का एक ऐसी चीज़ है जो कि अभी एक्ट बना ही नहीं है। पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल, ये personal data protection bill parliament में भी पास हुआ नहीं है। इसको लोकसभा में 2019 में लाया गया था, और जब पर्सनल डेटा की बात आ गई तो कहीं ना कहीं पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल में लोगों की पर्सनल डेटा के प्रोटेक्शन की बात है। इस बिल का एक क्लॉज नंबर 20 है, चैप्टर नंबर फाइव में। और उस क्लॉज का हेडिंग क्या है? राइट ऑफ डेटा प्रिंसिपल, और वहीं पे right to be forgotten mention किया हुआ है। डेटा प्रिंसिपल कौन होता है? जिस इंसान का जो है इंडिविजुअल का डेटा की बात हो रही है, वो इंडिविजुअल जो है वो डेटा प्रिंसिपल है। Okay, he is the master of his data और हर डेटा। तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि उस पर्सन को राइट है कि अपने बारे में जो उसकी डेटा है उसका कंटिन्यूइंग डिस्क्लोजर हो कि नहीं हो। By whom? By a data fiduciary. Data fiduciary कौन हुआ? कोई भी पर्सन या स्टेट, मतलब गवर्नमेंट, कंपनी या कोई भी ज्यूरिस्टिक एंटिटी या कोई भी इंडिविजुअल जिसके पास उस इंसान का डेटा है या उसके डेटा को प्रोसेस कर रहा है, वो इंसान जो है, वो कंपनी जो है, वो स्टेट जो है, वो ऑर्गेनाइजेशन जो है, वो डेटा फिड्यूशियरी कहा जाएगा। मतलब ओवरऑल कहने का मतलब है कि जो डेटा प्रिंसिपल है, मतलब जिसके बारे में डेटा है, वो इंसान चाहे तो डेटा फिड्यूशियरी को कह सकता है कि आप हमारे डेटा को जो है डिलिंक कर दीजिए, हटा दीजिए, लिमिट कर दीजिए, डिलीट कर दीजिए, है ना, या फिर डिस्क्लोजर जो कर रहे हैं उसको करेक्शन के साथ डिस्क्लोजर करिए, अगर वो उनका पर्सनल इन्फॉर्मेशन है। तो क्या चीज़ें इतनी आसान है? नहीं। इसके बाद ये बिल में देखिए क्या लिखा हुआ है कि इवन सो वो डेटा उसका कितना सेंसिटिव है नहीं है पर्सनल डेटा, इस चीज़ की इंफॉर्मेशन जो है इंसान खुद नहीं करेगा, मतलब कि खुद नहीं बताएगा। इसके लिए डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी रहेगी। डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी बताएगी कि ये सेंसिटिव पर्सनल डेटा हटाना है कि नहीं हटाना है, हटाना जरूरी है क्या, वो डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी डिसाइड करेगी। तो आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी से क्या लेना पड़ेगा, ऑथोराइजेशन लेना पड़ेगा, अदरवाइज नहीं चलेगा काम। वो देखेगा वहाँ पे डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी की भाई सेंसिटिविटी कितनी है पर्सनल डेटा की, डिस्क्लोजर किस लेवल का हुआ है, एकदम पर्सनल तो नहीं हो गया है, अच्छा डेटा की एक्सेसिबिलिटी जो है कहाँ कहाँ पे उसको रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें देखेगा। ओके, ये भी देखेगा कि पब्लिक लाइफ में क्या रोल है उस डेटा प्रिंसिपल के इस डेटा का। ये जो डेटा डिस्क्लोज नहीं, डिस्क्लोज करने की बात हो रही है, रिस्ट्रिक्ट करने की बात हो रही है, उस डेटा का डेटा प्रिंसिपल जो है जिससे डेटा बिलोंग कर रहा है उसके पब्लिक लाइफ में क्या रोल है और किस नेचर का डिस्क्लोजर किया गया है, सारी चीज़ों को देखा जाएगा। अच्छा, कुछ और कंट्रीज में है क्या ऐसा? यूरोपियन यूनियन में एक चीज़ है, जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन। इसको यूरोपियन यूनियन के 28 मेंबर्स ने 2018 में पास किया था, जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन को। यहाँ पे जो है राइट टू बी फॉरगॉटन को डाला गया है और बोला गया है कि एक इंसान अगर चाहे तो अपना पर्सनल डेटा रिमूवल के लिए वहाँ पे क्लेम कर सकता है, राइट दी हुई है। लेकिन फिर भी इस जजमेंट के बाद वहाँ पे जो केस आया था जहाँ से बात शुरू हुई थी राइट टू बी फॉरगॉटन की, उसमें गूगल की जीत हो गई। गूगल के लिए एक इंसान ने क्लेम किया था कि गूगल को मेरा डेटा इरेज करना पड़ेगा, लेकिन प्रॉब्लम क्या थी, गूगल ने बोला कि ये सारा डेटा तो ग्लोबल डेटा, आप यूरोपियन यूनियन ने जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन लगाया तो मैं ग्लोबली कैसे हटा दूँ, दूसरे कंट्री में है। तो उन्होंने बोला कि ठीक है, आप यूरोपियन यूनियन के जो 28 मेंबर स्टेट्स हैं वहाँ से हटवाना चाहते हैं हटवा ले डेटा, लेकिन ये तो ग्लोबल डेटा है, ग्लोबल डेटा नहीं हट पाएगा। तो गूगल की एक तरह से वहाँ पे जीत ही मानी गई थी उल्टी। आपके मन में मे भी हो रहा कि क्या यूरोपियन यूनियन इधर उधर की चीज़ें पढ़ा रहा है, इतना फालतू कहाँ आता है। 2019 UPSC का question, which of the following adopted a law on data protection and privacy for its citizen known as General Data Protection Regulation in April 2016 and started implementation from 2018? 2019 का क्वेश्चन है, पता है, एक साल पहले का, 2020 का पेपर लास्ट था, उसके पहले का। अब तो कर लेंगे ना इसका आंसर। Thank you. ये आगे पढ़ने से पहले इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी देख लीजिए। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस फ्रांस में है। कब बना था? 1974 में बना था। और ये कैसे इस्टेब्लिश हुआ? यूएन का पार्ट नहीं, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है ऑटोनोमस इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, एनजीओ नहीं है, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन इसको बनाया गया था ओईसीडी के अंदर, organisation for economic cooperation and development के अंदर। ओईसीडी का पार्ट इंडिया नहीं है। 1973 के जो ऑयल क्राइसिस हुई थी पूरे वर्ल्ड में, वो ऑयल नहीं मिल रहा था लड़ाई झगड़े के कारण, तो उस टाइम पे इन्होंने बनाया था इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। ओईसीडी के मेंबर्स जो है ना काफ़ी रिच मेंबर्स होते हैं। फाउंडिंग मेंबर डार्क ब्लू वाले आप देख रहे हैं, यूएस, कनाडा वगैरह, और इधर यूरोप के कुछ कंट्रीज, इसमें टर्की भी है, ओके। बाकी बाद में जो है अदर मेंबर स्टेट्स ऑस्ट्रेलिया वगैरह भी आ गए, यहाँ पे चिली भी आ गए, देख रहे हैं, जापान, साउथ कोरिया भी हैं, ठीक है, इंडिया वगैरह नहीं है इसका पार्ट। ओईसीडी कब बना था? 1948 में, ओके। और फिर बाद में उसको रिफॉर्म करके फिर से लॉन्च कब किया गया था? 1961 में फाइनली। इसमें हाईली डेमोक्रेटिक कंट्रीज होते हैं और जो मार्केट Economy को फॉलो करते हैं। हालांकि इंडिया भी है, लेकिन इसमें काफ़ी डेवलप्ड कंट्रीज ही हैं, तो इंडिया इसका पार्ट अभी तक नहीं है, क्योंकि बहुत हाई इनकम वाली कंट्रीज हैं जिनका कि एच डी आई इंडेक्स जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बहुत हाई है, है ना, डेवलप्ड कंट्रीज हैं सारे। 2017 का डेटा है कि पूरे वर्ल्ड का ये लोग ग्लोबल जो, जो जीडीपी है उसका 62.2% ये लोग कंट्रोल कर रहे थे। ये सारे कंट्रीज़ हैं, अगर आप एक नज़र देखना चाहें तो देख सकते हैं ना, ठीक है। बाकी उसके बाद देखिए कि 12 साल के अंदर Japan, Finland, Australia, New Zealand countries भी यहाँ पे जुड़ गए। अब आप लोगों में से एक काम करिए, चूँकि ओईसीडी का डिस्कशन हो गया है, आप में से कोई एक base erosion and profit shifting का सिक्स टू टेन लाइन का उस पर पैराग्राफ लिख के डाल दीजिए कि क्या है ये चीज़, कहाँ से आई है। और दूसरा एक पीसा टेस्ट होता है, इसके बारे में भी ऐसा ही पाँच सात लाइन लिख दीजिए कि इंडिया ने कौन से पीसा टेस्ट में पार्टिसिपेट किया था, किसमें नहीं किया था, पीसा टेस्ट जो है कहाँ पे होता है और क्या लोकल लैंग्वेज में भी होता है, ऐसे कुछ जो कॉन्सेप्चुअल चीज़ें मेंशन कर दीजिएगा, एकदम फैक्चुअल नहीं। तो हाँ, रिन्यूएबल इंटीग्रेशन इन इंडिया 2021 एक चीज़ न्यूज़ में है। इस पर ये एक रिपोर्ट है रिन्यूएबल इंटीग्रेशन इन इंडिया 2021। देखिए नाम से पता चल रहा है कि रिन्यूएबल एनर्जी की बात हो रही है। और इसको जॉइंटली लॉन्च किसने किया है? एक तरफ इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है, वो कहाँ से आ रहा है? ओईसीडी से आ रहा है, और दूसरी तरफ आपका नीति आयोग है। इसमें करेंगे क्या, इंडिया में जो है रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ाएंगे, मतलब सोलर और विंड पावर को जो है बढ़ाएंगे और उसी से इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा पैदा करेंगे, ये कोशिश करेंगे। बहुत सौ साल लगेगा अभी। India third largest energy consuming country है वर्ल्ड में। एक में तो आपका चाइना और यूएसए हो जाएंगे और इंडिया जो है थर्ड है। चाइना एक नंबर पे, यूएसए दो नंबर पे, इंडिया थर्ड नंबर पे। तो इंडिया थर्ड लार्जेस्ट कंट्री है एनर्जी कंज्यूमिंग कंट्री। हालांकि पर कैपिटा हमारा बहुत लो है, पॉपुलेशन इतनी तो करें क्या। Per capita electricity consumption across अगर हम 28 इंडियन स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज देखें, वर्ल्ड का जितना है उसका हम वन थर्ड है एवरेज। वर्ल्ड का एवरेज निकाल दीजिए पूरा पर कैपिटा, पर ह्यूमन, पर इंडिविजुअल, हम उसका वन थर्ड ही कंज्यूम करते हैं, लेकिन पॉपुलेशन ज़्यादा है तो ओवरऑल में हमें थर्ड रैंकिंग मिल गई है, बदनामी होती रहती है। तो देखिए हम लोग कई एनर्जी एफिशिएंसी के लिए स्टैंडर्ड्स वगैरह कर रहे हैं, जैसे एलईडी लाइट वगैरह लगा रहे हैं, डेल्प वगैरह स्कीम करके आई थी, ये सब कुछ हम लोग कर रहे हैं। साथ ही साथ रिन्यूएबल एनर्जी पेनिट्रेशन जो है ना, हर स्टेट में इंडिया में बहुत वेरी कर जाती है। सोलर और विंड पावर की अगर बहुतायत देखें तो टेन रिन्यूएबल रिच स्टेट्स हैं यहाँ पे, तमिलनाडु, कर्नाटक, गुजरात, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, पंजाब और केरल। बाकी नेशनल एवरेज से ये स्टेट जो है ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं। सोलर और विंड से इलेक्ट्रिसिटी पैदा करने की बात करें एनुअली तो कर्नाटक एक नंबर पे 29%, राजस्थान 20 पे, 18% तमिलनाडु, 14% गुजरात। कह रहे हैं कि India's power can efficiently integrate renewables. कहना है कि 2022 तक 175 गीगावाट हम रिन्यूएबल से कर लेंगे, दो और बाकी जो है 2030 तक तो हम 450 गीगावाट रिन्यूएबल से ला देंगे। लेकिन कैसे होगा, इसके लिए प्रॉपर प्लानिंग की जरूरत पड़ेगी, रिसोर्स की जरूरत पड़ेगी, policy, proper policy, regulation, institutional support, energy storage का भी देखना पड़ेगा। इलेक्ट्रिक व्हीकल है भाई, अब रिचार्ज की कैपेसिटी के लिए करना पड़ेगा ना सब कुछ, ऐसी बैटरी बनानी पड़ेगी। ये सारी चीज़ों में हमें ओईसीडी का जो है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी वो मदद करेगा। इंडिया के तीन मेन चैलेंजेज हैं इस चीज़ में। How to expand reliable energy access and use. देखिए क्या है कि अफोर्डेबिलिटी की बहुत बड़ा इशू है। कोल से जो एनर्जी बन रहा है थर्मल पावर से, वो बड़ा चीप होता है, सोलर वाला महंगा पड़ जाता है। तो जैसे ही सोलर वाला महंगा पड़ेगा तो जो इलेक्ट्रिसिटी की कंपनी है वो बिजली भी महंगी देगी, तो कंज्यूमर अफेक्ट होगा, तो वो फिर क्यों बनाएगी सोलर वाला, ये भी देखना पड़ेगा। दूसरा ये भी है कि रिलायबल एनर्जी एक्सेस, सोलर वाला फ्लक्चुएट हो सकता है वेदर के साथ, थर्मल वाला तो नहीं होगा, है ना। तो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी देखनी पड़ेगी जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं इलेक्ट्रिसिटी की, कि भाई वो उनका पावर महंगा ना हो जाए, तो हमें सस्ता बनाना पड़ेगा, अफोर्डेबल बनाना पड़ेगा पहले।
कैसे धीरे धीरे शेयर इंक्रीज करें रिन्यूएबल एनर्जी का रिलायबल मैनर में, कंसिस्टेंटी रहे, कंसिस्टेंसी रहे, राइट। और फाइनली जो है कोल का एमिशन वगैरह हम कैसे कम करें ताकि जो हमारा सोशल और क्लाइमेट ऑब्जेक्टिव हो सके और साथ ही साथ इकोनॉमिक गोल भी हो सके। ऐसा ना हो कि एनर्जी जो है पैदा नहीं हो रही कंट्री में कि हम तो करेंगे तो रिन्यूएबल एनर्जी और इंडस्ट्री वगैरह सारी बंद हो गई। तो उसके कई सारे रिकमेंडेशन है, आप रिकमेंडेशन एक बार देख लीजिएगा, मैं इसमें क्या बताऊँ। आगे वाले में भी ज़्यादा मैं डीप डिस्कशन में नहीं जाऊँगा। एक है आपका पर्सन इन न्यूज़ में जो है चंद्रशेखर आज़ाद हैं। अब चंद्रशेखर आज़ाद ऐसी पर्सनैलिटी कि आप आराम से स्लाइड को रोकिए और देख लीजिए, मन करे तो विकीपीडिया से भी कुछ इनके बारे में पढ़ लीजिए, आपको स्पेक्ट्रम में भी ये चीज़ें मिल जाएंगी। तो काफ़ी रिपीटेटिव हो जाएगा, फैक्चुअल है, इसमें कॉन्सेप्ट नहीं है। सेम गोज फॉर बाल गंगाधर तिलक, है ना, किन, किसने उन, कि, कि, किन्होंने उनका नाम तिलक दिया था, ये सारी चीज़ें जो आपको अगर समझनी है। लोकमान्य टाइटल किसने दिया था, इनकी किताबें कौन से लिखी हुई हैं, ये आपको जानना चाहिए। ये जेल कब कब गए थे, कौन सा मूवमेंट हो रहा था, होम रूल, तो होम रूल में इन्होंने कौन से वाले कमान संभाली थी। होम रूल में दो थे एक तरह से एरियाज, तो दो एरियाज में से इन्होंने कौन सा एरिया संभाला था, ये सब आपको जानना पड़ेगा। और फाइनली न्यूज़पेपर इनके मराठी में कौन पब्लिश होते थे, इंग्लिश में कौन पब्लिश होते थे, गीता रहस्य, ये सारी चीज़ें जो है आपको जाननी पड़ेगी। स्लाइड रोकिए और देख लीजिए, ऑलमोस्ट सारी इन्फॉर्मेशन हमने डाल दी है। अदरवाइज स्पेक्ट्रम के pdf में इनका नाम डाल दीजिए, आपको बहुत इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब ये यहाँ पे एक अवार्ड है, अलेक्जेंडर अवार्ड करके 2019 का, और ये मिला है ब्रिटिश गवर्नमेंट से। ना तो कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इन्वॉल्व है, ना कुछ ऐसा इन्वॉल्व है कि कंट्री में मैं आपको कॉन्सेप्ट दूँ। तो प्लीज़ अगेन मैं अब यही करूँगा, जो एकदम फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन होगी ना वहाँ पे टाइम बचाऊंगा, जहाँ मुझे कॉन्सेप्ट देने हैं वहाँ पे कॉन्सेप्ट दे दूंगा। ग्रॉस एनवायरनमेंट प्रोडक्ट ये क्या है? उत्तराखंड गवर्नमेंट ने ये बोला है कि नेचुरल रिसोर्सेज जो हैं उनका अब हम वैल्यूएशन करेंगे, ठीक है, क्योंकि देखिए उत्तराखंड में फॉरेस्ट बहुत है, डेवलपमेंट जो है इंडस्ट्री कम है, तो ऐसी जगहों पे हम क्या करते हैं ना कि फॉरेस्ट के रिसोर्सेज की ही एक वैल्यूएशन करते हैं कि अगर हम इसको काट देते तो हमें कितना मिल जाता, तो उससे उनकी जो है वैल्यू जनरेट होती है, एक टैग लगता है, है ना। टैग क्यों लगाना जरूरी है कि ठीक है हमने जंगल नहीं काटे लेकिन उससे ऑक्सीजन हो रहा है, उससे जो क्लाइमेट चेंज करने में जो है रुकावट आ रही है, तो उसकी एक अलग से वैल्यू काउंट तो होनी चाहिए ना। जिसे कहते हैं ना डोमेस्टिक वर्कर की एक भी एक जीडीपी में इंक्लूड करना चाहिए। घर में जो लोग काम करते हैं, हम मतलब हमारे जो, अ, पेरेंट्स काम करते हैं घर पे, उसकी वैल्यूएशन नहीं की जाती। तो कोई भी ऐसी चीज़ की वैल्यूएशन होनी चाहिए, तभी अंडरस्टैंडिंग बनेगी, तभी हम एनवायरनमेंट कंजर्वेशन करेंगे। तो उत्तराखंड गवर्नमेंट ने ये बोला कि हम इसके नेचुरल रिसोर्सेज की वैल्यूएशन करना शुरू करेंगे और उसको क्या बोलेंगे, ग्रॉस एनवायरनमेंट प्रोडक्ट। नहीं काट रहे, नहीं काट रहे, लेकिन इसकी इतनी वैल्यू है, ठीक है, जंगल नहीं काट रहे, नहीं काट रहे, इसकी इतनी वैल्यू है, तो उसे इकोसिस्टम सर्विसेज की जो है वो वैल्यूएशन हो पाएगी। इकोसिस्टम सर्विसेज क्या होते हैं? हमारा जो इकोसिस्टम है हमें जो शुद्ध हवा देता है, पानी देता है, वाइल्ड लाइफ देता है, टूरिज्म देता है, क्लीनिंग कराता है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो इकोसिस्टम सर्विसेज कहलाती हैं। तो इकोसिस्टम सर्विसेज की वैल्यूएशन हो पाएगी।
एग्रीगेट एनुअली जो गुड्स एंड सर्विसेज हमें इकोसिस्टम से मिलते हैं उनकी वैल्यूएशन हो पाएगी। फॉरेस्ट, वाटर बॉडीज, ओशन सबको इंक्लूड किया जाएगा। तो यहाँ पे तो खैर ओशन नहीं है, ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी देख सकते हैं, स्टेट लेवल पे भी देख सकते हैं, कंट्री लेवल पे भी। उत्तराखंड में हम स्टेट लेवल पे देख रहे हैं। इसके लिए हम लोग नेचुरल कैपिटल अकाउंटिंग फ्रेमवर्क बनाएंगे। नेचुरल में मतलब यहाँ पे नेचुरल का मतलब क्या है, एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट का क्या कैपिटल है, क्या वैल्यू है, उसका अकाउंटिंग फ्रेमवर्क बनाना पड़ेगा। तो हमें उसके इकोलॉजिकल बेनिफिट देखने पड़ेंगे, क्या मिल रहा है हमें फॉरेस्ट वगैरह से, और जो हिमालय का पार्ट है वहाँ लेक से, रिवर से, है ना, वो जो इकोलॉजिकल बेनिफिट है उससे आपके जीडीपी में कितना काम हो रहा है, कितना हेल्प हो रहा है, ठीक है। तो मॉनेटरी जो है मेट्रिक बनेगा इकोसिस्टम सर्विसेज का, उसी का जो है ग्रॉस एनवायरनमेंट प्रोडक्ट उत्तराखंड की बात हो रही है। Now come to secrecy of voting. Supreme court ने फिर से वही बात पे फोर्स किया है कि चाहे पार्लियामेंट का इलेक्शन हो या स्टेट लेजिस्लेचर का इलेक्शन हो, वोटर्स की जो वोट की सिक्रेसी है एकदम मस्ट है, वो मेंटेन करनी पड़ेगी। और इसके लिए उन्होंने people's union of civil liberties case का जो जजमेंट 2013 का यहाँ पे साइट किया था कि हमने उस टाइम भी यही बोला था। अच्छा, people's union of civil liberties case जो है, people union of civil liberty जो है, पीयूसीएल जो है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो इंडिया में डेमोक्रेसी के बढ़ावे के लिए, वोटर राइट के बढ़ावे के लिए हमेशा काम करता रहता है, केस लड़ता रहता है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि फ्रीडम ऑफ वोटिंग जो है एक फंडामेंटल राइट है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के अंदर। जैसे आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं, फ्रीडम है आपको, फंडामेंटल राइट है, तो फ्रीडम ऑफ वोटिंग भी जो आपका फंडामेंटल राइट है, ओके, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के अंदर। और जो आपका वोट करते समय जो सिक्रेसी है वो भी आपकी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का पार्ट है। जैसे कि प्राइवेसी होती है वैसे सिक्रेसी है। और अगर सिक्रेसी जो है मेंटेन रहती है, छुपा रहता है, तो कहीं ना कहीं चॉइस जो होती है, मतलब छुपा रहती है चॉइस, तो आपकी डेमोक्रेसी स्ट्रांग होती है। पता चल जाएगा तो फिर आप पे जो रिपरकशन आएगा पॉलिटिशियन का, एक एक एरिया को पकड़ के वहाँ पे बोलेंगे कि अब यहाँ पे हम डेवलपमेंट नहीं कराएंगे, लोगों को मारेंगे पीटेंगे। और बोला कि बूथ कैप्चरिंग या बोगस वोटिंग है, इसको आप अच्छे से डील करिए, है ना, क्योंकि फाइनली ये रूल ऑफ लॉ को अफेक्ट करता है, डेमोक्रेसी को अफेक्ट करता है। और कॉन्सेप्ट जो हमारा फ्री एंड फेयर इलेक्शन का जो है उसको कभी भी हमें डाइल्यूट नहीं होने देना, हल्का नहीं होने देना। बड़ी बड़ी बातें, अच्छी अच्छी बातें, <laughs> ठीक है, ठीक है। बोल रहे हैं कि, अ, democracy and free elections were a part of basic structure of the constitution. Free elections हैं, डेमोक्रेसी भी है। ई वी हंड्रेड कैंपेन क्या है? महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने एक्चुअली यहाँ पे अपना पॉलिसी बनाया इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल का। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल में क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल में जो है आपकी नॉर्मल जो पेट्रोलियम वगैरह से नहीं चलता, इलेक्ट्रिक चार्ज से करके वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चलाते हैं। तो इससे क्या होता है, पॉल्यूशन कम होता है और इस चीज़ को बहुत बढ़ावा दिया जा रहा है। तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने जो है उसी में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल पॉलिसी लाया था। तो यहाँ पे एक क्लाइंट क्लाइमेट ग्रुप करके एक एजेंसी है, उनकी आप वेबसाइट का भी नाम देखेंगे ना गूगल करके, the climate group dot O R G. Climate group dot O R G का, क्लाइमेट ग्रुप का एक एजेंसी का जो है, एनजीओ का जो है, ई वी हंड्रेड करके इनिशिएटिव चल रहा है। ई वी हंड्रेड में क्या बोल रहे हैं? Making electric transport the new normal by 2030। Sustainable development goal के हिसाब से ई वी हंड्रेड है क्या? एक ग्लोबल इनिशिएटिव है। इसमें सारे जो कंपनीज चाहती हैं कि वो अपना फ्लीट जो है, मतलब कंपनी जो चाहती है कि उनकी कार और गाड़ियाँ जो हैं पेट्रोलियम, डीजल ऐसी गैसेस से चल रही हैं, उस सारे को धीरे धीरे कन्वर्ट करके इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में लेके आना चाहती हैं। और इसके लिए चार्जिंग, चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए सारे कंपनी जो है अपना वहाँ पे काम कर रही हैं, एक्टिविटीज़ कर रही हैं। तो उसी ई वी हंड्रेड के साथ जो है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अपने हाथ जो है साथ साथ उसके साथ जोड़ लिए हैं। और ये हमारी कंट्री में ऐसा फर्स्ट स्टेट है जिसने ई वी हंड्रेड के साथ कैंपेन के साथ अपना हाथ मिलाया है। ई वी हंड्रेड टू थाउजेंड सेवनटीन में लॉन्च हुआ था और 2030 तक क्या करना है, सारे फ्लीट आपके स्विच करके इलेक्ट्रिक व्हीकल में लगा देने हैं। इसके लिए चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर जो है करना पड़ेगा, उसके लिए वो लोग जो है ग्लोबल लेवल पे कैंपेन कर रहे हैं। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल न्यूज़ में है। ये पेगासस वाला जो whatsapp वाला कंट्रोवर्सी आया उससे रिलेटेड है। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल न्यूज़ में इसलिए आया क्योंकि इसके जो है जो एक्सपेंडिचर था वो लगातार देखा गया कि बढ़ता जा रहा था इस बीच में। ये कोई एक्ट से नहीं बना है, एग्जीक्यूटिव गवर्नमेंट एजेंसी है और इसका काम क्या है, प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस करता है नेशनल सिक्योरिटी के बारे में और स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट के बारे में कि पूरी कंट्री की सिक्योरिटी को कैसे मेंटेन करें। अच्छा, जब ये बना था अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे 1998 में बना था। उसके पहले ऐसे नेशनल सिक्योरिटी पे एडवाइस प्राइम मिनिस्टर को कौन देता था? इसके पहले पे सिंपली जो प्राइम मिनिस्टर के जो पीएमओ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी होते हैं ना, वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी प्राइम मिनिस्टर को बताते थे कि नेशनल सिक्योरिटी का क्या हाल है। बाद में अटल बिहारी वाजपेयी ने ये बना दिया 1998 में एग्जीक्यूटिव चीज़, सीधे सीधे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का डिसीजन, कोई एक्ट नहीं। ये नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है अब देखती है कि कंट्री में क्या सिक्योरिटी का इशू है और सीधे सीधे प्राइम मिनिस्टर के सेक्रेटरी की तरह काम करती है। इसके तीन टीयर बने हुए हैं स्ट्रक्चर में, एक होता है स्ट्रेटेजिक पॉलिसी ग्रुप, एक होता है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजरी बोर्ड और एक होता है सेक्रेटेरिएट। और इसमें सारे लोग जो इंटेलिजेंस कमेटीज के लोग होते हैं इसमें एक साथ रहते हैं। तो हेड कौन हो गया इसका? प्राइम मिनिस्टर। और सेक्रेटरी कौन हो गया इसका? नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, है ना। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजरी बोर्ड भी है ना यहाँ पे, तो वहाँ से इसके सेक्रेटरी कौन बन गए? नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, एनएसए, ठीक है। तो एनएसए के अलावा, अजीत डोभाल के अलावा इसमें डेप्यूटी एनएसएस वगैरह होते हैं, ministry of defence external affairs, बहुत लोग होते हैं, इतना मत जानिए, चलेगा काम। आर्मेक्स 21, 21 मतलब क्या? साल, और आर्म तो आप जान रहे हैं, आर्म एक्सरसाइज। तो डिफेंस मिनिस्ट्री ने शुरू किया है इंडियन आर्मी का स्कीइंग एक्सपेडिशन, है ना, स्कीइंग एक्सपेडिशन कि कितना जो है बर्फ पे तेजी से फिसल सकते हैं, और ये न्यू दिल्ली में हो रहा है। तो इसका जो है यहाँ से फ्लैग इन किया था, फिर लोग शुरू हुए, फिर सारे हिमालयन स्टेट में गए, एडवेंचर एक्टिविटी वगैरह की इंडियन आर्मी के लोगों ने। और फ्लैग्ड ऑफ जो लास्ट हुआ था वो कराकोरम पास जो है लद्दाख में, वहाँ पे हुआ था टेंथ मार्च को। और उसके बाद जो है, एक सेकेंड में थोड़ा वोकेबुलरी में कंफ्यूज हो गया। देखिए इसकी शुरुआत हुई थी कराकोरम पास लद्दाख से टेंथ मार्च को, और जो एंड हुआ था ये उत्तराखंड के मलारी नाम की जगह में हुआ था स्कीइंग कॉम्पिटिशन सिक्स ऑफ जुलाई को। अब बाद में वो लोग जो है सारा करके पूरा एक्टिविटी करके दिल्ली आए, डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह से मिले, मैंने फोटो वोटो देखी तब कंफर्म हुआ, क्लियर हुआ मुझे न्यू दिल्ली में। फिर वहाँ पे जाके जो है राजनाथ सिंह के साथ फोटो वोटो खिंचाई, वो उस चीज़ को जो बोल रहे हैं ना उस चीज़ को फ्लैग्ड इन बोल रहे हैं, ठीक है, दैट्स इट। नेक्स्ट चीज़ न्यूज़ में जो है वो science and engineering research board है, सर्ब। सर्ब क्या है? देखिए एक स्टैट्यूटरी बॉडी, मतलब कोई एक्ट होगा, यस एक्ट है। Science and engineering research board act आया था 2008 में, उससे बना science and engineering research board. तो कहाँ है ये? मैंने बार बार पढ़ाया है department of science and technology under the ministry of science and technology. तो ministry of science and technology में तीन डिपार्टमेंट हैं, उसमें से एक डीएसटी है, department of science and technology, और department of science and technology के ही अंदर ये बॉडी है, ये स्टैट्यूटरी बॉडी है। Science and engineering research board act 2008 से क्या बना? Science and engineering research board. Objective क्या है? बेसिक रिसर्च को प्रमोट करना हमारे कंट्री में साइंस एंड इंजीनियरिंग में, नाम में ही लिखा हुआ है। और जो भी इंसान रिसर्च एकेडमिक इंस्टीट्यूशन या तो इंडिविजुअल है, है ना, रिसर्च में है, एकेडमिक इंस्टीट्यूशन है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट की लेबोरेटरीज हैं, उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस भी देता है ताकि ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिसेस को हम अपना सकें, फंडिंग हो रिसर्च की, है ना। इस बोर्ड के जो चेयरमैन होते हैं, चेयरमैन होते हैं वो एक उसके जो डीएसटी के सेक्रेटरी होते हैं वही इस बोर्ड के चेयरमैन भी बनते हैं। ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इन्होंने एक टेक्नोलॉजी सेंटर के साथ बेंगलुरु में जो है कोलाबोरेशन किया है ताकि हम रिसर्च एंड इंजीनियरिंग कर सकें एनर्जी, हेल्थ केयर और एविएशन में। एविएशन मतलब उड़ाने वाली चीज़ें, और वो फ्लाइट वगैरह की बात हो रही है, बॉम्ब की बात नहीं हो रही है ना। तो एकेडमिक इंस्टीट्यूशन, लैब और इंडस्ट्रीज के बीच में कोलाबोरेशन हो सकेगा। पीएसयू पब्लिक सेक्टर जो कंपनीज हैं उन रिफाइनर्स में हंड्रेड परसेंट एफ डी आई की बात हो गई। यूनियन कैबिनेट ने बोला कि हम hundred percent foreign direct investment allow कर रहे हैं पब्लिक सेक्टर की जो रिफाइनरीज हैं उनमें, है ना। पब्लिक सेक्टर की रिफाइनरीज में हंड्रेड परसेंट एफ डी आई से क्या होगा? प्राइवेटाइजेशन होगा। मोदी गवर्नमेंट की पॉलिसी है, जहां भी हो प्राइवेटाइजेशन होगा। To expanding the scope of F D I in privatisation of Bharat Petroleum Corporation Limited, B P C L. ये सब कंपनी जो है बहुत अच्छा नहीं चल रही, रिफाइनरीज हैं तो उनमें जो है एफ डी आई मंगवा रहे हैं, प्राइवेटाइजेशन भी होगा साथ ही साथ। अच्छा, पहले क्या था, forty nine percent F D I allowed था प्राइवेट पब्लिक सेक्टर के रिफाइनरीज में, और प्राइवेट सेक्टर में तो देखिए ऑब्वियसली हंड्रेड परसेंट पहले से अलाउड था, अंबानी वगैरह का जो है उसमें हंड्रेड परसेंट था। गवर्नमेंट वाले में पी एस यू में फोर्टी नाइन परसेंट था, अब उसको भी हंड्रेड परसेंट कर दिया ऑटोमेटिक रूट से, है ना, तो कोई परमिशन जाके नहीं लेनी पड़ेगी मिनिस्ट्री से पहले। लेकिन तब जब ऐसी कंपनी में हो रहा है जहाँ पे इन प्रिंसिपल पहले से ही अप्रूवल ले ली गई है स्ट्रेटजिक डिसइन्वेस्टमेंट की, ओके, Oil and gas sector की कंपनी में अगर पहले से ही स्ट्रेटजिक डिसइन्वेस्ट, स्ट्रेटजिक डिसइन्वेस्टमेंट मतलब कि मोर देन 50% शेयर जो है प्राइवेट वालों को, मतलब 51% शेयर जो है प्राइवेट वालों को अगर देना अलाउ हो गया तो मैनेजमेंट कंट्रोल चली जाएगी प्राइवेट में। ऐसा जो डिसइन्वेस्टमेंट या डाइवेस्टमेंट दोनों एक ही वर्ड होते हैं, किया जाता है, उसको हम लोग स्ट्रेटजिक डिसइन्वेस्टमेंट बोलते हैं। स्ट्रेटजिक क्यों? क्योंकि पूरे कंपनी की मैनेजमेंट किसी और के हाथ में चली गई तो बहुत बड़े लेवल की चीज़ हो गई। जो बड़े लेवल की चीज़ होती है उसको स्ट्रेटजिक कहते हैं। ठीक, that's it for today. Keep smiling, be happy. Thank you so much.